dm Pandit आपका स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। नमस्कार दोस्तों, आज से हम INDIAN POLITY चालू करने वाले हैं। इससे पहले भी करवा रखे हैं, लेकिन मैं आज से INDIAN POLITY चालू कर रहा हूँ और इसका हम बेसिक्स से पढ़ेंगे, ठीक है। हम पूरा इसका बेसिक से पढ़ेंगे, INDIAN POLITY का हम बेसिक से पढ़ेंगे, सब कुछ एकदम बेसिक से क्लियर करेंगे, ठीक। तो आशा करता हूँ आप लोग साथ देंगे और आप लोगों को समझ आए तो बताना, नहीं आए तो मुझे बताना, डाउट हो तो मुझे बताना, ठीक है। कमेंट्स में बताते रहना। देखिए हम पॉलिटी इस बार जो करेंगे वो हम बिल्कुल बेसिक तरीके से करेंगे, चाहे कितने भी खतरनाक लेवल की हो, आपको सब कुछ समझ आएगा, बिल्कुल आसानी से समझ आएगा। इसीलिए देखो मैंने पीडीएफ बना रखी है, पीडीएफ मांगोगे तो मैं दे भी दूंगा, मैं व्हाट्सअप नंबर बता दूंगा उस पर, ठीक है। बाकी देखिए आज से हम चालू कर रहे हैं इंट्रोडक्शन। क्या चीज़ हम चालू कर रहे हैं? इंट्रोडक्शन, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में देखते हैं हम पह, पहले दिन हम इंट्रोडक्शन करेंगे और थोड़ा सा पढ़ेंगे। देखिए before you studying books please read below line. देखिए ये बुक्स में से करवा रहा हूँ एक मैं, ये बुक भी बहुत अच्छी है जिससे मैं करवा रहा हूँ। देखिए superficial study of anything will not give you the service, if you need service you have to give your service honestly. मतलब सीधे से यह है कि जब तक आ, आपको ना ऊपर ऊपर से कोई काम करके है ना सर्विस नहीं दे सकते आप, जब तक आप है ना उस चीज़ को है ना सच्चाई से नहीं करोगे तब तक वो कोई सर्विस है ना काम में नहीं आएगी। इसका मतलब है ईमानदारी से काम करो, डायरेक्ट बोल रहे हैं, ठीक है। अब देखिए ये बुक इंग्लिश और हिंदी दोनों में, देखिए जीवन में सफलता पाने के लिए सबसे अनिवार्य है समय का सदुपयोग, ठीक है। ये मैं इसलिए पढ़ा रहा हूँ कि आप लोगों को कुछ समझ में भी आएगा इस चीज़ से, ठीक है। बाकी पॉलिटी पढ़ने वाले हैं आज हम, ठीक है। जिसने समय के मूल्य को नहीं जाना वह कभी सफलता के शिखर पर नहीं पहुंच सकता। समय सबसे महान है परमात्मा से भी, ठीक है। समय बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए भक्ति आदि साधनों से परमात्मा को बुलाया जा सकता है, किंतु कोटि उपाय करके भी बीती बातों को नहीं लाया जा सकता। मतलब कितना भी मेहनत कर लो, जो टाइम चला गया वो नहीं जा सकता है। जैसे आज आप पढ़ोगे नहीं, टाइम चला गया तो फिर इस टाइम को नहीं ला सकते यार आप, ठीक है। सफलता में एक परसेंट योगदान प्रतिभा का होता है, शेष निन्यानवे परसेंट सदुपयोग का होता है, ठीक। चलते हैं आगे। देखिए introduction chapter is a heart of this book. जो इंट्रोडक्शन का चैप्टर करवाने वाला हूँ मैं, इस बुक का हार्ट है, ठीक है। मतलब जितने भी हम पढ़ेंगे उसका दिल है, मेन चीज़ है, सोचे कोर है। प्लीज़ रीड इस चैप्टर केयरफुली। चलिए आगे चलते हैं, हम चालू करेंगे पहला इंट्रोडक्शन, ठीक है। हम संविधान से चालू करेंगे, ठीक है। पहला इंट्रोडक्शन जनरल, ठीक है। भारतीय संविधान के मुख्य दो लक्षण हैं। भारतीय संविधान किन चीज़ों पर आधारित है हमें ये जानना होगा। INDIAN POLITY पढ़नी है आपको, चाहे देखिए यार ये हर पेपर में काम आएगा, ये पॉलिटी ऐसा थोड़ी है खाली यूपीएससी में ही काम आता हो, हर चीज़ में काम आएगा। एसएससी में आएगा, बैंकिंग वगैरह में आएगा, मतलब दिल्ली पुलिस में, यूपी पुलिस में, किसी भी जिसमें जीके जीएस आती है पॉलिटी काम आएगा ही आएगा। और जितने भी यूपी पीसीएस और Bihar PCS, Jharkhand PCS, state services होती है ना सिविल, उनमें तो ये आती ही आती है। पॉलिटी तो मेन कोर है इन सब पेपरों की।
तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखिए, भारतीय संविधान की दो मुख्य बातें, एक तो राष्ट्रीय एकता एवं अखंडता की रक्षा करना, मतलब हमें है ना राष्ट्र में एकता बनानी पड़ेगी, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब आपस में भाई भाई, और अखंड अखंडता बनाए रखनी है। मतलब ये जो यहाँ से लेकर ऊपर से नीचे तक भारत है, जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक, यहाँ पे पंजाब है, कभी उठ के में खालिस्तान की मांग हो जा रही है, कभी हरियाणा वाले बोले नहीं हमें अलग कर दो, तो ये सब नहीं, देश पूरा अखंड है, कोई हमारे देश से अलग नहीं हो सकता अपनी मर्जी से। समझ आ रहा है? चलो फ्यू पॉइंट्स देखते हैं regarding the constitution. Indian polity means political situations in India. देखिए पॉलिटी और हिस्ट्री दो अलग अलग चीज़ें। हिस्ट्री हमें क्या बताता है? हिस्ट्री बताता है जो बैकग्राउंड में चीज़ें हुई हैं उनके बारे में, ठीक है। लेकिन ब, इस बगल में पॉलिटी हमें क्या बताता है? जो चीज़ें क्या है पॉलिटिकल इशूज़ है, जो भी नियम कानून है उनसे रिलेटेड और जो भी संसद से रिलेटेड चीज़ें उसके बारे में, रूल रेगुलेशंस के बारे में बताती है पॉलिटी, ठीक है। मैं आशा करता हूँ आपको समझ आ रहा होगा, नहीं आए तो कमेंट करके मुझे बताना, जो आप बोलोगे फोटो के साथ पढ़ाना वैसे ही पढ़ाऊंगा, जैसा आप बोलेंगे वैसा पढ़ाऊंगा, बस आप व्यूज़ बढ़ाएंगे तो मैं और मेहनत करूँगा, ठीक है। देखिए, और ना समझ आए तो बताइएगा। Constitution is a set of rules regulation to run a nation. Constitution क्या है? संविधान। संविधान क्या है? एक सेट ऑफ रूल्स है, मतलब एक एक किताबों का गुच्छा है। किताब क्या है? मतलब कानूनों का गुच्छा है जिसमें रूल और रेगुलेशन लिखे हैं, वो क्या रन करने के लिए नेशन, किसी राष्ट्र को चलाने के लिए, ठीक है। देखिए, in the absence of this rule it's very difficult to run the nation, hence every country has a constitution to run their nation according to their situation. तो हर कंट्री के पास देखिए एक जैसा, किसी के सबके पास ऐसा नहीं कि सबके पास एक जैसा कॉन्स्टिट्यूशन है, ऐसा नहीं है, सबके पास अलग अलग है, सबके पास अपनी कंट्री के जैसा है, मतलब उनकी कंट्री के हिसाब से जो भी है उन्होंने अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना रखा है, ठीक है। आशा करता हूँ आप लोगों को समझ आ रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Indian Indian artist Mister Nand Bose from Shanti Niketan has decorated hand written copy of Indian constitution. अब हम बोले कि कॉन्स्टिट्यूशन की हैंड रिटन कॉपी किसने लिखी है? अबे इतना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है, किसी ने तो लिखा होगा, तो ये किसने लिखा है? नंदलाल बोस ने, याद रखना, ये मत बोलना कि बी आर अंबेडकर ने लिखा है, ये सबको अंध अंधभक्ति में है ये बंदे जिनको कुछ पता नहीं है। लिखा किसने है? मतलब ये मतलब लिखा किसने है? तो नंदलाल बोस ने डेकोरेट डेकोरेट किया हैंड रिटन कॉपी को, मतलब डेकोरेट किया, ये मत पूरा लिखा नहीं है, डेकोरेट किया है। और लिखा किसने? Prem Bihari Narayan Raizada has wrote the hand written copy of the Indian constitution, और इटैलिक फॉन्ट में लिखा है। इटैलिक फॉन्ट जानते हो ना, इंग्लिश का लेटर इटैलिक भाषा ऐसे ऐसे करके आई बनता है, पी यू करके बनता है, जो भी बनता है इटैलिक फॉन्ट में। तो हमारे सजाई किसने संविधान की बुक को? तो नंदलाल बोस ने। और लिखी किसने उसकी कॉपी? और प्रेम बिहारी राय रायजादा ने, ठीक है।
और इन्होंने इसके बदले पता है क्या बोला था, मेरे को हर किताब के मतलब संविधान की बुक पे अपना नाम चाहिए, बताओ। इन्होंने फीस इसके बदले ये मांगी थी, इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूँ आपको, इन्होंने पैसे थोड़ी लिए संविधान लिखने के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन, देखिए constitution, constitution is a called supreme law of land. Constitution क्या है, किसी भी ज़मीन के टुकड़े पे मतलब देश पे सुप्रीम लॉ है, इससे ऊपर कोई नहीं है। लेकिन एक बात आपको समझने की है, अगर ये ज़मीन के टुकड़े पे किसी ने लॉ बना दिया कुछ साल पहले, उस लॉ को ए, बहुत सारे लोग उसको फॉलो कर रहे हैं ज़बरदस्ती, वो उनके काम का भी नहीं है, तो उसे बदलना चाहिए। ये दिमाग हम लोगों के अंदर होना चाहिए, ठीक है। लेकिन तब भी कॉन्स्टिट्यूशन को सुप्रीम लॉ इसलिए नहीं बोलते कि इसके ऊपर कोई नहीं है, इसके ऊपर है जनता के बिना कोई देश कोई कानून थोड़ी किस काम का। मान लो किसी कानून को बना दिया, किसी कानून को, कानून को बना दिया किसी ने और वो काम ही ना आ रहा, जनता को दुख दे रहा हो, तो उस, उसको सुप्रीम लॉ थोड़ी बोलेंगे, मतलब वो किसी काम का थोड़ी है। लेकिन उसको खारिज करके मतलब जन सुप्रीम लॉ इसलिए बोलते हैं कि कोई भी एक आधा बंदा आके ये ना बोले मैं तोड़ दूंगा इस लॉ को, जब जनता की मांग होगी तो बदला जाएगा, ठीक है। Group of people present at a higher level to run the nation according to the constitution, ठीक है। अब इतने सारे लोग हैं, भीड़ भाड़, ये सारे थोड़ी नियम कानून बनाएंगे, तो इनके रिप्रेजेंटेटिव जाते हैं संसद वगैरह में, ठीक है, और संसद में जाते हैं वो नेता बन के और वो लॉ बनाते हैं हमारे लिए, तो उन्हें क्या बोलते हैं, रिप्रेजेंटेटिव, ठीक है। अब सुनिए, what is governance and what is good governance, what is governance and what is good governance, ठीक है। Governance means providing services and good governance means providing good quality of services. देखिए हाँ, ये बहुत अच्छी चीज़ है, हमारे राजनेता और लोगों को समझ आता है ना, तो बहुत अच्छी बात है। देखो बोलते हैं गवर्नेंस है हमारे पास, लेकिन गुड गवर्नेंस भी तो लाओ। इसका मतलब ये है देखिए कि आपने बोला कि हम है ना हॉस्पिटल खोल रहे हैं बहुत सारे, तो हमारा, हमारा देश विकसित हो रहा है। वाह भाई, हॉस्पिटल खोलने से कोई देश विकसित हो रहा है। हाँ, हॉस्पिटल खोलना अच्छी बात है। क्या अगर एक तरफ से ये देखें गुड गवर्नेंस का मतलब ये नहीं हो जाएगा कि हॉस्पिटल में लोगों को जाने की ज़रूरत ही ना पड़े, दारू बैन हो, लोगों को फालतू की चीज़ें खानी ना हो, सरकार उन्हें पोषक तत्व प्रदान कर रही हो, बच्चे से बच्चे से बूढ़े तक बूढ़े तक को अच्छा खाना प्रोवाइड कर रही हो सरकार, तो इसको बोलेंगे गुड गवर्नेंस। समझ आया? एक और उदाहरण देता हूँ। बोले हमारे देश में बोला जाए कि हम है ना बहुत सारी जेल बना रहे हैं, जेल बना रहे हैं हम बहुत सारी, गुड गवर्नेंस ये बोला गवर्नेंस है, ठीक है, जेल बना रहे हैं। तो एक बंदा आता है वो बोलता है जेल क्यों बना रहे हो, कैदी ना हो, लोगों में संस्कार हो, ऐसा करो ना, तो ये करने वाली सरकार गुड गवर्नेंस कहलाएगी। समझ आया? ना कि जेल बहुत सारी बना दो कैदी भर भर के। समझ आ रहा है गवर्नेंस और गुड गवर्नेंस का मतलब? What is the meaning of providing minimum government, ठीक है, maximum governance, running a nation with good quality of services with less number of people, this means concentrate more services rather than structure. हमें क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा सर्विसेज देनी है, ना तो स्ट्रक्चर बना खड़ा कर देना। ऐसा नहीं कि फ्लाई ओवर बना दिए 500, इसका मतलब समझो लाइन का, ऐसा नहीं हमारी हमने दिखाया जीडीपी हमारी है 3 लाख, पहले थी 2 लाख करोड़, अब होगी 3 लाख करोड़, तो बंदे खुश हो गए, हाय हाय बहुत अच्छी बात है। लेकिन इस जीडीपी में केवल अंबानी और अडानी का योगदान है नब्बे परसेंट, दो बंदों के पास नब्बे परसेंट पैसा और जो नाइन्टी एट परसेंट लोग हैं उनके पास बस दस परसेंट पैसा है। तो ये तो भेदभाव हुआ ना, ये तो बिल्कुल ही गलत चीज, बिल्कुल ही एकदम बकवास गवर्नेंस है। ये अच्छी गवर्नेंस में काउंट थोड़ी थोड़ी होगा। तो यही चीज़ें आपको समझनी है। समझ आ रहा है? आशा करता हूँ समझ आ रहा होगा आप लोगों को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए अब देखिए, In general perception, uh, perception we can say in that Hindi is our national language, but no nowhere mentioned in the constitution Hindi is our national language. देखिए इसमें बोलने की बात है, जनरली हम कह देते हैं क्या हिंदी हमारी नेशनल लैंग्वेज है, क्योंकि यार ज़्यादा बोली जाती है इसलिए बंदे बोलते हैं, ठीक है। इसे आप कमेंट में गाली भी नहीं बकना मेरे को, मैं बता रहा हूँ बस कि ज़्यादा बोलते हैं लोग इसीलिए बोलते हैं हिंदी हमारी नेशनल लैंग्वेज है। बट बात क्या है कि कहीं भी संविधान की बुक में ये नहीं लिख रखा है हिंदी हमारी नेशनल लैंग्वेज है, तो संविधान ने नहीं बोला हिंदी नेशनल लैंग्वेज है, लेकिन ज़्यादा तौर पे लोग बोलते हैं तो हिंदी को मानते हैं लोग कि नेशनल लैंग्वेज है, लेकिन है नहीं, ये याद रखना, ठीक है। कहीं लिख के आ जाओ हिंदी नेशनल लैंग्वेज है, बेड़ा गर्क कर दो, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, अब लास्ट कर रहे हैं अपन। देखिए पहला लॉ एक्ट और legislation क्या है। देखिए the rule and regulation defined in the constitution are called laws act and legislation, ठीक है, कानून विधेयक, ठीक है, ये सारी बात बोल रहे हैं, ठीक है। गवर्नमेंट क्या होती है, लॉ एक्ट legislation क्या होती है, यही बता रहे थे, ठीक है। गवर्नमेंट क्या होती है, लॉ का मतलब तो कानून है, एक्ट का मतलब जो बनाया जाता है, ठीक है, यही है, ठीक है। गवर्नमेंट सुनिए, ये है समझने वाली, गवर्नमेंट कैसे बनती है, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी। सुनिए अब ये ध्यान से देखना, गवर्नमेंट क्या है, गवर्नमेंट, ठीक है, जी ओ वी टी, मेरा पेन ढंग से नहीं चल रहा है, एक तो फ़ोन लोकल है मेरा, क्या करूँ भाई, ठीक है। गवर्नमेंट क्या है, देखिए गवर्नमेंट किन तीनों से मिलके बनती है, गवर्नमेंट मिलके बनती है, एक तो हमारी बनती है विधायिका, ठीक है, कार्यपालिका और तीसरा न्यायपालिका, याद रखना, ठीक है। गवर्नमेंट हमारी इन तीनों चीज़ों से मिलके बनती है, जो विधायिका है, लेजिस्लेचर और मतलब जुडिशरी, ठीक है, इन तीनों को मिला के बनती है हमारी। मतलब एक होती है विधायिका, एक होती है कार्यपालिका, एक होती है न्यायपालिका। विधायिका अलग काम करती है, कार्यपालिका अलग करती है, न्यायपालिका अलग करती है, लेकिन तीनों आपस में मिले हुए बंधे हुए, कोई ज़्यादा हीरो नहीं बन सकता, समझ आया। मतलब विधायिका क्या करती है, कानून बनाती है, ठीक है, नहीं, और कार्यपालिका इस कानून का पालन करवाती है, और न्यायपालिका अगर जो जो न्याय कानूनों का हनन होता है, कानून गलत बनते हैं तो इसको क्या करते हैं, संतुलित करती है। ऐसा बताया जाए जैसे कि मान लो मोदी जी ने क्या करा, कानून बना दिए, ठीक है, विधायिका से। अब ये पुलिस वाले और आईएएस ऑफिसर, सिविल सर्विसेज वाले नौकरशाही जो कार्यपालिका में होंगे वो क्या करेंगे, इसे लागू करेंगे। ऐसा नहीं प्रधानमंत्री भी आते हैं कार्यपालिका में, भाई ये याद रखना, ये आप पढ़ोगे ना डीप में तब आपको पता लगेगा। अभी तो मैं ऐसे ऐसे पढ़ा रहा हूँ, अंदर जाके जब पढ़ेंगे ना आगे, जब हम पंद्रहवीं बीसवीं वीडियो पढ़ेंगे पहुँचेंगे तब आपको समझ आएगा, ठीक है।
तो मो, मोदी जी ने विधायिका से कानून बना दिया और इन्होंने कार्यपालिका से लागू कर दिया। अब मान लो कि, कि कानून बनाया है कृषि बिल पे और कृषि बिल खराब बनाया है, तो क्या होगा, लोग जाके केस करेंगे कोर्ट में कि हमारे है ना अधिकारों का हनन होना मौलिक अधिकार। तो कोर्ट क्या करेगी, इस कानून को ओवरपास कर देगी, बोलेगी भाई दोबारा से चेक करो इस कानून को, या कोई भी दिक्कत आती है तो आप कोर्ट ही में तो जाते हो इंसाफ मांगने। तो यही वाली बात है, समझ आया। तो इन तीनों को मिलकर बोलते हैं गवर्नमेंट होती है, ठीक है। गवर्नमेंट खाली यही मोदी सरकार, मोदी जी नहीं है, गवर्नमेंट के अंदर तीनों चीज़ आएगी, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, ठीक है। अब लेजिस्लेचर क्या होती है, पार्लियामेंट प्लस प्रेसिडेंट। पार्लियामेंट और प्रेसिडेंट का मतलब क्या है, लेजिस्लेचर के दो भाग होते हैं। लेजिस्लेचर का मतलब है संसद यार, समझ लो, ठीक है। विधायिका, विधायिका में क्या आती है, एक तो संसद आती है, ठीक है, और दूसरे क्या आते हैं, राष्ट्रपति, ठीक है, राष्ट्रपति याद रखना, ठीक है, प्रेसिडेंट। संसद के अंदर क्या आते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा और राज्यसभा में कानून बनते हैं और कानून राष्ट्रपति के पास सिग्नेचर करने के लिए भेजे जाते हैं। तो बोला जाए तो लोकसभा प्लस राज्यसभा प्लस राष्ट्रपति प्रेसिडेंट, इन तीनों को मिला के क्या होता है, हमारा लेजिस्लेचर बनती है, विधायिका, समझ गए। और संसद के दो सदन, एक लोकसभा एक राज्यसभा, याद रखना। अब constitutional law क्या होते हैं, constitutional law होते हैं if any law is mention in the constitution is called constitution law, ठीक है। सीधी सी बात है, संवैधानिक कानून क्या है, संवैधानिक कानून वो कानून है जो यार हमारे संविधान की बुक में लिखे हैं, सीधी सी बात, वो संवैधानिक कानून है। ordinary law, पार्लियामेंट मतलब संसद और स्टेट, स्टेट लेजिस्लेचर। अरे संसद होती है देश के लेवल पे, केंद्र सरकार का काम चल रहा है उसमें सब लो। और जैसे दिल्ली है, हरियाणा है, उत्तर प्रदेश है, इन सब में वहाँ की भी तो कानून बनाएंगे तो विधानसभा होती है, वहाँ के सीएम वगैरह, वहाँ के लोग होते हैं उसमें, ठीक है, मतलब, मतलब एमएलसी एमएलए वगैरह होते हैं, ठीक है, और एमपी होते हैं संसद में, ठीक है। Are Vidhan Sabha are empowered to make laws. जो संसद, मान लो संसद, देखो ए, एक तो होता है केंद्र के लेवल पे, एक होता है स्टेट के लेवल पे। ये केंद्र को बोलते हैं सेंट्रल, सेंट्रल लेवल पे, स्टेट लेवल पे। सेंट्रल लेवल पे होती है ये संसद और स्टेट लेवल पे होता है विधानसभा और विधान परिषद, ठीक है। तो इस लेवल पे जो कानून बनाते हैं ना संसद वगैरह में, लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर, इसे को क्या कहते हैं, ordinary laws. Example MNREGA, food bill, security bill, किसान बिल, किसान मित्र योजना, फलाने फलाने ढिकाने, जितना भी मान लो जो भी सरकार बनाती है ना लॉ, उसको ऑर्डिनरी बिल कहते हैं, ठीक है। और जो भी संविधान में पहले से है, अच्छा इन दोनों के लिए अंतर ये देखो कितना सिंपल सा अंतर बताता हूँ। देखिए संविधान में जो पहले से है वो क्या है, constitutional law, संवैधानिक न्याय कानून है। और जो ordinary law है वो क्या होता है, जो बाद में बनाती है सरकार बनाती है, वो ordinary law है, ठीक है, सामान्य कानून, ठीक, समझ गए। आशा करता हूँ समझ आया होगा। आप देखिए मैं आपकी आज से ये पहली वीडियो बन, पहली, पहली वीडियो बना दी मैंने, ठीक है। आशा करता हूँ आप इस वीडियो को शेयर करेंगे, आप खुद से ही पढ़ के लाइक कर देंगे और कमेंट करेंगे जो आपको पूछना होगा, ठीक है। अगर आपका कमेंट आएगा और आप वीडियो को देखेंगे पूरी तो मैं आगे वीडियो बनाना चालू करूँगा और अच्छे अच्छे से वीडियो बनाना चालू करूँगा, क्योंकि यार अगर मेरे व्यूज़ आएंगे तभी तो मैं मेहनत करूँगा, लेकिन तब भी करूँगा, अगर नहीं आएंगे तब भी मेरे को वीडियो तो बनानी है, ठीक है। और ये आज पहली वीडियो और कम से कम इस पर कम से कम सत्तर अस्सी वीडियो बननी ही बननी है, ठीक है। और इसको करने के बाद आप INDIAN POLITY बहुत अच्छे से आ जाएगी। और देखिए कितनी अच्छे से ये पीडीएफ बनी हुई है, देखिए, ठीक है, ये आपको पूरी मिलेगी, ठीक है, ये आपको रोज़ पीडीएफ भेज दिया करूँगा अगर आपको चाहिए होगी। तो नमस्कार दोस्तों, मैं आपसे बाय लेता हूँ, अलविदा। पढ़िए, अपने घर वालों के स्वास्थ्य का ख्याल रखिए और खुद खुश रहिए और देश की सेवा करिए यार, प्लीज़। धन्यवाद।